गाजा के भीतर तो इसरायली सेना और हमास के लडाकों के बीच भीशन जंग चल ही रही है इसरायली सेना को अपना ध्यान बार-बार वेस्ट बैंक पर केंद रित करना पड़ रहा है क्योंकि ये वो इलाका है जहां पर भड़की आग की एक चिंगारी इस्राइल की राजधानी तक को सुलगा सकती है और यही वज़े है कि इस्राइली सेना को वेस्ट बैंक में भी अपने आपरेशन चलाने पड़ रहे है लेकिन आईडियाफ के लिए वेस्ट बैंक में हमास का सफाया करना नामुम्किन सा लग रहा है क्योंकि यहाँ पर हमास से जुड़े अन्य संगठन एक साथ मिलकर इस्राइली सेना पर हमले कर रहे हैं और इसी कड़ी में आलग सा मार्टर ब्रिगेड की तुलकारम ब्रिगेड ने मैं वो दोतन सेटल्मेंट में एक चेक पॉइंट पर एक बहुत बड़ा हमला किया है दरसर तुलकारम ब्रिगेड ने यहाँ पर इसराइली सेना की एक बस को मशीन गन हमले में उड़ा दिया है तुलकारम ब्रिगेड ने इसका एक वीडियो भी जारी किया है जिसमें उसके लड़ाके मशीन गन से सामने की तरफ हमला करते हुए नजर आ रहे हैं इसके अलावा तुलकारम ब्रिगेड ने सनाज मिलिटरी चेक पॉइंट पर भी इन ही मशीन गन से हमला किया है इससे पहले पश्चमी जेनिन में इन लड़ाकों ने दोतन मिलिटरी चेक पॉइंट पर हमला किया था और इनकी सीधी भिडंग इसराइली सैनिकों के साथ हुई थी यहां तक कि स्थानिय मीडिया ने भी कहा था कि प्रतिरोधी लड़ाकों ने पश्चमी जेनिन के पास सलेम क्रोसिंग पर आईडियफ के जवानों पर हमला किया था वहीं इस हमले से इतार फिलिस्थीनी स्वास्तमंत्राले का कहना है कि इसराइली सैनिकों की गोली बारी में एक 14 साल का मजीद अर्मिन नामका लड़का मारा गया है इस लड़के की मौच सायर कस्बे के पास हुई है जो उत्री अल खलील में है हाला कि इस हमले को लेकर आईडियाफ का कहना है कि ये लड़का उसके उपर चाकू से हमला करने की फिराक में था जो मुठ भेड में मारा गया है वहीं दूसरी तरफ वेस्ट बेंक के बाहर और गाजा के भीतर इसराईली सेना पर अलकूस ब्रिगेट ने एक बड़ा हमला किया है दरसल रफा शहर के जबालिया कैंप में एक बिल्डिंग में इसराईली सैनिक तैनाट थे जिन पर अलकूस के लड़कों ने हमला किया है अलकुज ने इसका एक वीडियो भी जारी किया है जिसमें एक बिल्डिंग में IDF के जवान छिपे नज़र आ रहे हैं और अचानक से अलकुज का एक लड़ा का उसी बिल्डिंग पर रॉकेट लॉंचर से हमला कर देता है जिसमें एक जोरदार धमाका होता है और इसी दोरान रफा के भीतर अलकुज के लड़ा के मोटर लावा से इसराइली सैनिको पर धावा बोल देते हैं आपको बता दे कि अलकुज ने इसका एक वीडियो जारी किया है जिसमें हमास का लड़ा का एक लाउंचर में दना दन मोटर लावा भरते हुए दिख रहा है और फिर उस लाउंचर से रॉकेट फायर हो रहे हैं हाला कि इन रॉकेट हमलों में इसराइली सेना को कितना और किस जगहा पर नुकसान हुआ है इस बात की जानकारी सामने नहीं आई है वोग में दो करता है